तो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। एसएससी कांस्टेबल के लिए 25 क्वेश्चन महत्वपूर्ण हम लोग देखने वाले हैं हिंदी से। पहले एग्जाम ऑफलाइन होते थे, अब एग्जाम सीबीटी है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है, ऑनलाइन एग्जाम है, जिसमें से आपको आने वाले हैं हंड्रेड क्वेश्चन, जिसमें से पच्चीस क्वेश्चन जो होगा हिंदी हिंदी व्याकरण से होगा, ठीक। और इसमें से आप लोग सिलेबस भी जानते ही होंगे, मैंने बताया है पिछले वीडियो में। आइए किस टाइप से क्वेश्चन आ सकते हैं मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक। आप क्वेश्चन लगाइएगा, अगर क्वेश्चन कितना कर रहे हैं ये भी बताइएगा, और कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताइएगा कि अगला भी आपको सेट चाहिए तो यस लिखिएगा। क्वेश्चन नंबर पहला है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किससे संबंधित है? जो ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है वो सभी भारतीय भाषाओं के लिए दिया जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। संविधान के भाग आठ में बाईस भाषाओं का भी उल्लेख है, ये भी याद रखिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि काव्य मीमांसा का रचनाकार कौन है? तो जो काव्य मीमांसा है बहुत बड़ा काव्य है, और इसके जो रचनाकार हैं वो राजशेखर है। कौन है? राजशेखर है, याद रखिएगा। तो टू के आंसर डी हो जाएगा, ठीक। यदि ए ओ ए और औ के आगे स्वर वर, अगर हम लोग ये बोलते हैं कि ये जो भी ये दिया हुआ है सामने आपके, इसके आगे हम लोग स्वर जोड़ देते हैं, लाइक अ आ ये कुछ जोड़ देते हैं इस इससे जो भी दिया है इसके आगे, तो ये इसमें बदल जाता है, य औ आए आओ में बदल जाता है। तो ये कौन सी संधि कहलाती है, कौन सी स्वर संधि कहलाती है? तो यण स्वर संधि कहलाती है। स्वर संधि का ही पर, प्रकार है, तो यण स्वर संधि कहलाती है, याद रखिएगा। तीसरा आंसर बी हो जाएगा। जगन्नाथ शब्द में सही संधि क्या है? जगन्नाथ जो शब्द है उसका सही संधि क्या है? तो जगन्नाथ का जो शब्द है उसका सही संधि क्या है? व्यंजन संधि है। क्या है? व्यंजन संधि है, याद रखिएगा क्वेश्चन। अदृश्य शत्रु का अर्थ के रूप में उपयुक्त मुहावरा है। जो अदृश्य शत्रु का हम लोग उपयुक्त मुहावरा यूज करते हैं, इसमें क्या है? तो आस्तीन का सांप जो यूज किया जाता है मुहावरा, वो इसके लिए किया जाता है, किसके लिए? अदृश्य शत्रु के लिए। तो आस्तीन का सांप होना मतलब आस्तीन का सांप ये तो एक मुहावरा हुआ, और इसका अर्थ क्या हुआ? अदृश्य शत्रु है। तो यही पूछ रहा है कि अदृश्य शत्रु के लिए कौन सा मुहावरा उपयोग किया जाता है, तो डी हो जाएगा, ठीक। जय पराजय में कौन सा समास है? ये पूछ रहा है समास बहुव्रीहि द्वंद्व समास, द्विगु समास, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास, ऐसे समास जो है इसमें से पूछ रहा है ये कौन सा समास है? तो जो जय पराजय है इसमें से दो द्वंद्व समास है। कौन है? द्वंद्व समास है, ठीक। जय पराजय या आपको कोई भी आजकल हुआ, ठीक, दिन प्रतिदिन हुआ, ये सब जो भी वर्ड आते हैं इसमें द्वंद्व समास आ जाते हैं, क्योंकि इनके बीच में हाइफन रहता है और ये एक दूसरे से पूर्ण होते हैं, ठीक, एक दूसरे से पूर्ण होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? छह के आंसर ए हो जाएगा। द्विगु समास में क्या है कि इसके पहले जो आते हैं, इसका पहला ही जो आएगा पदखंड, उसमें जो आएगा उसमें आपको कोई संख्या वाची दिया रहेगा, ठीक, जैसे पंचमढ़ी हो गया, पंच परमेश्वर हो गया, ये सब द्विगु समास में आ जाएंगे, ठीक। क्वेश्चन नंबर सतवा है कि बहती गंगा में हाथ धोना का सही अर्थ क्या है? तो जो बहती गंगा में हाथ धो लेना में सही अर्थ इसका है कि अवसर का लाभ उठाना, कि अगर अवसर मिल रहा है तो उसका लाभ उठा लेना चाहिए। तो इस, इसके लिए ही बहती गंगा में हाथ धोने का बहुत लोग आप गाँव में सुने होंगे, तो अवसर का लाभ उठाना। सेवन के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठीक। निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? ये पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है, ठीक। आप जान रहे हैं कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होने वाला है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम में छोटा से छोटा क्वेश्चन आपको बनाने की कोशिश किया जाता है, और आपका ये तो सिलेबस ही है, ठीक। तो निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है दे रहा है, तो निम्नलिखित में इसमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? तो सुबह, दोपहर और सांझ, ये तीनों शब्द क्या है? स्त्रीलिंग है। दिन जो है इसमें से स्त्रीलिंग नहीं है, ठीक, याद रखिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, नहीं पूछ रहा था।
क्वेश्चन नंबर नाइन नाइन है कि निम्नलिखित में कौन सा शब्द हंस का प्रवाची है? हंस, हंसवाहिनी किसे बोला जाता है? तो वो सरस्वती जी को बोला जाता है। बीड़ा पाड़ी किसे बोला जाता है? तो सरस्वती जी को बोला जाता है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा हंस का प्रवाची शब्द है? तो जो हंस का प्रवाची शब्द हो जाएगा वो मराल हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? मराल को ही हम लोग हंस बोलते हैं, ठीक, सी हो जाएगा। प्रवाची और विलोम तीन तीन क्वेश्चन आते हैं, इससे आपको पता होना चाहिए। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आप देखोगे तो तीन तीन क्वेश्चन आते हैं, प्रवाची से भी और विलोम से भी। निम्नलिखित में एक वाक्य में क्रिया भक्षण करने के अर्थ में प्रयुक्त हुई एक वाक्य है। तो भक्षण, आम का भक्षण करना, ठीक, आम जो है, आम होता है ना, उसका आम का भक्षण करना आप उपयुक्त कर सकते हैं इसमें, ठीक। तो इसका क्या हो जाएगा? वो आम खाता है या भक्षण करता है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। इसका सही अर्थ में प्रयुक्त करना है। अब वो जूते भक्षण करता है ये तो होगा नहीं, जो बी वाला ऑप्शन है। वो हराम को भक्षण करता है ये भी नहीं होगा। वो कसम को भक्षण करता है वो भी नहीं। वो आम को भक्षण करता है मीन्स आम को खाता है, ऐसे उपयोग हम वर्ड इसको जोड़ सकते हैं दसवा को, तो डी हो जाएगा। तू डाल डाल मैं पात पात का सही अर्थ क्या है? तू डाल डाल और मैं पात पात का सही अर्थ है कि चालाकी का जवाब चालाकी से देना। अगर कोई आपके सामने चालाकी कर रहा है, मीन्स को डाल डाल आ रहा है, तब पात पात भागिएगा, मीन्स की और भी ऊंचाई पर आप जाइएगा, ठीक। तो आप चालाकी से जवाब दीजिएगा, कोई चालाकी से सवाल दे कर रहा है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। अकाल पीड़ित में समास कौन सा है? जो अकाल पीड़ित है उनके लिए कौन सा समास है? ये कौन सा समास है? तो ये कर्मधारय समास है। कौन है? कर्मधारय समास है, याद रखिएगा, ठीक। ये ये हो जाएगा बारह का ए। नहीं नहीं देखिए इसमें नहीं होगा, इसमें सी हो जाएगा, तत्पुरुष समास है, माफ कीजिएगा मैं कुछ और ही सोच लिया। इसमें कौन हो जाएगा? तत्पुरुष समास होगा, ये कर्मधारय समास नहीं होगा अकाल पीड़ित में। तो बारह का आंसर क्या हो जाएगा? बारह का आंसर हो जाएगा आपका सी। सी याद रखिएगा कभी भी, ठीक। बारह का आंसर सी। क्वेश्चन नंबर तेरह के अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद है। जो अन्वेषण है उनका शुद्ध संधि विच्छेद क्या है? तो इसका अनुधन ऐषण ही शुद्ध संधि विच्छेद है। अनुधन ऐषण इसका क्या है? शुद्ध सही संधि विच्छेद है। अनुधन वेषण को ही अनु अधन ऐषण को ही हम लोग अन्वेषण लिख सकते हैं। संधि विच्छेद मीन्स कि उसको विच्छेद करना संधि को। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि निम्नलिखित शब्दों में योगरूढ़ शब्द कौन सा है? इसमें पूछ रहा है कि योग रूढ़ शब्द कौन सा है? तो जो चक्रपाणी होगा वो योग रूढ़ शब्द होगा। चक्रपाणी कौन होगा? तो योग रूढ़ शब्द होगा। चक्रपाणी किसे बोला जाता है? तो इसे खास अर्थ निकलता है, ठीक। तो इसे हो जाएगा योग रूढ़, ठीक। इसका आंसर क्या हो जाएगा? चौदह का ए। अब बोलिएगा कि सर आप तो इसको द्विगु बताए थे, द्विगु में चक्र इसमें चार आ रहा है, चक्र मीन्स की, तो ये चार नहीं है चक्र आ रहा है। चक्रपाणी में इसकी चक्र को जो लेता है और वो कौन होता है? तो वो विष्णु जी होते हैं, ठीक। इसको, इसका तो अर्थ एक है ही चक्रपाणी, चक्र धारण करने वाला, लेकिन इसका एक विशेष अर्थ भी निकलता है। जैसे विष्णु जी, विष्णु क्या है? चक्रपाणी बोला जाता है विष्णु जी का, तो वही क्या हो जाएगा ऐसे शब्द को, तो यहाँ पर देखिए योग रूढ़ शब्द हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? योग रूढ़। देखिए चौदह के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। इसमें पूछ रहा है रूढ़, योग रूढ़, यौगिक, ये तीन प्रकार है शब्द का। योग, योग रूढ़ और यौगिक, ये तीन प्रकार है शब्द का, ठीक। और पहले रूढ़ आपको पढ़ना, फिर यौगिक पढ़ना पड़ता है, फिर योग रूढ़ पढ़ना पड़ता है, ठीक, जिसमें योग रूढ़ में विशेष अर्थ निकल जाता है। तो चौदह के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा।
गोधुम का तद्भव है, तद्भव और तत्सम, तत्सम जो होता है वो संस्कृत की तरह ही जस्ट होता है और जो तद्भव होता है वो हिंदी की तरह होता है, ठीक है। तो ये तत्सम और तद्भव में बहुत ही आसान तरीका से आप लगा सकते हैं। जो तद्भव मैंने बोला ना तत्सम ऑलवेज होगा वो संस्कृत की तरह होगा। तो ये कोई भी वर्ड देखिए, ये गोधुम जो है ये तत्सम है और इसका तद्भव पूछ रहा है तो क्या हो जाएगा? गेहूं। गेहूं को हम लोग क्या कहते हैं? गोधुम संस्कृत में बोलते हैं, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा? पंद्रह का ए हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? अगर इसका गेहूं का तत्सम पूछता तो क्या हो जाता? गोधुम हो जाता, लेकिन इसका तद्भव ये हो जाएगा। तल्लीन शब्द में सही उपसर्ग का विच्छेद क्या है? तल्लीन जो शब्द है इसका सही उपसर्ग का विच्छेद आपको पता होना चाहिए, तत्धन लीन हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? आसानी से आप लगा सकते हैं, तत्धन लीन, डी हो जाएगा इसका आंसर। शिव का, शिव का कौन सा अर्थ नहीं है? शिव जो है इसमें से देखिए परवाची शब्द आपको याद रहना चाहिए तभी आप निकाल सकते हैं कि उसमें से वो उसका अर्थ नहीं है, ठीक। तो सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा? महादेव, पशुपति और शंकर, ये तीनों शिव जी को बोला जाता है, लेकिन चक्रपाणि नहीं बोला जाता है, चक्रपाणि शिव जी को नहीं बोला जाता है, वो चक्र धारण नहीं करते हैं, ठीक। तो इसका तो तीनों हो जाएगा कि तीनों बोला जाता है शिव को, लेकिन किसमें से पूछ रहा है कौन नहीं बोला जाता है, तो ये डी सी हो जाएगा इसका आंसर, सी नहीं बोला जाता, चक्रपाणि नहीं बोला जाता है। कारक के भेद, कारक कितने प्रकार के हैं, जैसे कर्ता ने कर्म को करण से, ये सब जो आप पढ़ते हैं ये याद रहना चाहिए। आपको एक सेंटेंस दे देगा, बोल देगा पेड़ से पत्ते गिरते हैं, इसमें कौन सा कारक है, ठीक। तो ये क्वेश्चन विच्छेद यहाँ जो से, से होगा तो यहाँ विच्छेद के अर्थ में लगेगा, तो इसमें से कौन सा कारक होगा, ऐसे क्वेश्चन बना देते हैं, ठीक। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि कितने कारक है, तो जो हमारा मुख्यतः कारण कारक माने जाते हैं वो आठ माने जाते हैं। कितने? आठ माने जाते हैं, याद रखिएगा। केशव कहीं न जाए का कहिए पंक्ति का रचनाकार कौन है? केशव कहीं न जाए का कहिए पंक्ति का रचनाकार कौन है? तो ये जो रचनाकार है ये तुलसीदास है, ये तुलसीदास की पंक्ति से लिया गया है, बहुत ही मतलब कि वीवीआई है, याद रखिएगा, ये सी हो जाएगा, ठीक, इनके पंक्ति से लिया गया है। ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में आ चुका है, इसलिए क्वेश्चन डाल दिए हैं। सूरदास प्रेमचंद्र के किस उपन्यास के पात्र हैं? जो सूरदास है वो प्रेमचंद्र के किस उपन्यास के पात्र बने, ठीक, या पात्र हैं? तो वो रंगभूमि जो उपन्यास है किसके द्वारा लिखा गया है? प्रेमचंद्र का। तो यहाँ पर दे रहा है सूरदास प्रेमचंद्र के किस उपन्यास के पात्र हैं, तो रंगभूमि के पात्र हैं, याद रखिएगा। अब देखिए दिए गए शब्द का अर्थ को व्यक्त करने वाले सही विकल्प को चयन कीजिए। सही विकल्प को चयन कीजिए कि शबनम, शबनम का सही अर्थ क्या होता है या परवाची आप बोल सकते हैं। तो शबनम है उस ओस को हम लोग बोलते हैं। क्या यहाँ पर इक्कीस का आंसर क्या हो जाएगा? ओस को हम लोग शबनम बोलते हैं। अभी ठंडी के दिन है, ओस गिर भी रहा है, पानी भी हो रहा है यहाँ पर तो पटना में। क्वेश्चन नंबर बाईस है कि नरसंगिक का, नरसंगिक जो है इसका अर्थ क्या है? नरसंगिक का अर्थ क्या है? तो इसका जो अर्थ है कि ये प्राकृतिक है, नरसंगिक नहीं बोला जाता। इसका सही अर्थ क्या हो जाएगा? प्राकृतिक हो जाएगा। ये आपका प्रवासी से डायरेक्ट तीन क्वेश्चन आने वाला है। अस्मिता का सही अर्थ क्या? अस्मिता, अस्मिता मीन्स अहंता, अहंता, अहंता है, अहंता को अस्मिता हम लोग बोलते हैं, ठीक, ये हो जाएगा बी।
पानी पानी होना, मुहावरे से तीन क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, विलोम से तीन क्वेश्चन, सब मैंने क्वेश्चन कराया है आपको। तो यहाँ पर देखिए चौबीस का आंसर क्या है कि पानी पानी होना मैंने बहुत लज्जित हो जाना, नहीं बोल देते कि वो पानी पानी हो गया सब भरी महफिल में, मीन्स वो लज्जित हो गया, ठीक। तो चौबीस का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। गूलर का फूल होना, गूलर का जल्दी फूल कोई नहीं देखा है, नहीं फूल होता है गूलर का, असलियत यही है कि गूलर का फूल होता ही नहीं है कि कोई देखेगा। गांव देहात में कहावत है कि अगर गूलर का फूल आपको मिल जा रहा है तो उससे आप बहुत सोना बना सकती हैं, उससे आप अमर हो सकती हैं। ऐसे बहुत सी कथकंथिया कहानियाँ जो है गाँव में फैली हुई है, ठीक। तो गूलर का फूल होना मीन्स क्या होता है कि दुर्लभ होना, दुर्लभ होना कभी जल्दी मिलना नहीं, ठीक। तो गूलर का फूल होना मीन्स दुर्लभ होना। पच्चीस का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक। कैसा क्वेश्चन लगा ये जरूर बताइएगा, और भी आपको सेट चाहिए तो बोलिएगा कमेंट बॉक्स में यस जरूर लिखिएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर कोई क्वेश्चन में आपका डाउट है तो ये भी बताइएगा, और कैसा लगा क्वेश्चन जरूर बताइएगा, ठीक। ये आपको जो SSC Gd का होगा उसमें पच्चीस क्वेश्चन डायरेक्ट आने वाले हैं, ठीक। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, Study Mood channel को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।